Alright, तो बहुत बड़ी shocking news निकल के सामने आ रही है, Realme 11 Pro Plus के बारे में, आज की इस वीडियो में आप से बात करने वाला हूँ इसी फोन की एकदम confirm specifications के बारे में, और आपको दिखाने वाला हूँ इस फोन का first look, और I'm sure ये वीडियो आप देखने के बाद last में शॉक होने वाले ह इस फोन के साथ में बहुत बड़े-बड़े changes करने वाला है, सबसे पहले बात कर लिजा है इस फोन के look के बारे में, तो इसकी एक जलक हम already पहले देख चुके थे, बट आज ये जो अपनी screen पे आप photo देख रहे हूँ वो exactly Realme 11 Pro Plus की है, साथी साथ यहाँ पे आपको leather back देख 10 Pro Plus की है, यहाँ पे आपको white color और golden color से stitching साफ साफ दिखाई दे रही है, camera module हम already देख चुके है, वही circular वाला है और दिखने में फोन वाके में अच्छा दिख रहा है, यहाँ पे आपको exactly वही panel देखने के मिलने वाला है, यानि की display panel देखने के मिलने वाला है, जो आपको Realme 10 10 Pro Plus में देखने के मिलता था, यानि की 6.7 इंचिस का Full HD Plus Resolution वाला एक AMOLED पैनल, 120Hz का refresh rate रहेगा, साथी साथ, 1920Hz की PWM Deming भी देखने के मिल जाएगी, और शायद से आपकी बार भी आपको कोई वाप protection देखने के लिए ना मिले, जो Realme 10 Pro Plus में हुआ था, dual class थे, शायद कुछ वैसे ही आ सकता है, यहाँ पर, साथी साथ, HDR10 Plus certified होगा, 800 nits से 1000 nits के आसपास की peak brightness हो सकती है, 1 billion color shades पर यूज करेगा, और 19.5% के आसपास का screen to body ratio रहने वाला है, और यहाँ पर आपको मिलने वाला है, यहाँ पर आपको मिलने वाला है, यह शायद आपी आया नहीं है, या फ 800 megapixel का मिलेगा, OIS भी होने वाला इस बार, 8 megapixel का ultra wide and 2 megapixel का macro या फिर depth मिलेगा, और major changes की है, front camera में, यहाँ पर आपको 32 megapixel का primary lens मिलेगा, अब बस देखने वाली बात है कि यहाँ पर lens कौन से यूज होता है, और optimization camera का कितना बढ़िया करता है, यहाँ पर आपको realme ओफर करने यहाँ पर आपको 4500 mAh की बैटरी मिलने वाली है, और 100W का चार्जर भी मिलने वाला है, अब मैंने एक चीज़ नोट करी है कि realme शाओमी बन चुका है, और Xiaomi realme बन चुका है, कहने का मतलब यह है कि हम, as a consumer, बहुत सारी चीज़ एक्सक्राइब करते थे शाओमी से, कि Xiaomi हमें इंडिस्पेफ कमेंच स्कानर देगा, या फिर लेधर बैक वाल ऑप्शन देगा, बट Xiaomi, अब Xiaomi नहीं रहा, मुझे बुलना चाहिए कि अपने आपको काफी चेंज कर लिया है, यूजर की सुनता नहीं है, बट अब realme नहीं इस चीज यह चीज जो है, वो पकड़ लिया, यूजर की सुनता है, यूजर को ग्लास बैक चाहिए था, यूजर को लेधर बैक चाहिए था, लेधर बैक मिल रहा है, हम उप गयते 16MP की सेल्फी से, तो अब यहां पे आपको 22MP का सेल्फी देखने के लिए मिलने वाली है, औल्दो realme अब मुझे लग रहा है कि एक बहु होसकता है, प्राइसिंग इंडिया में हो, बाकि आप देखता है यह है कि इस फोन की लाँच देट कब है, necks month चाना में लाъंच हो रहा है और अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया, तो लाइक कर लीजए इस वीडियो के स्बिच्चवड़़ॉब के लिए मेरे चैनल को और शेजरो करिया जैहन बन्दमाथरम